Jammu Kashmir सरकार की तरफ से कोविड 19 को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर दी गई है। हालांकि इस नई गाइडलाइन में कुछ ज्यादा बदलाव नहीं किए गए हैं। पहले की तरह किसी भी डिस्ट्रिक्ट में वीकली कर्फ्यू इम्पोज नहीं होगा। इंडोर व आउटडोर कॉम्प्लेक्स में गैदरिंग 25 व्यक्तियों तक सीमित की गई है। हालांकि जिन जिलों में पॉजिटिविटी रेट 0.2% से नीचे है, उन जिलों के बैंकेट हॉल या फिर इंडोर व आउटडोर कॉम्प्लेक्स में 25 के बजाय 50 व्यक्ति इकट्ठा हो सकते हैं। हाल ही में Jammu में पॉजिटिविटी रेट में गिरावट दर्ज की गई है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन Jammu द्वारा Jammu जिले के लिए पब्लिक गैदरिंग 25 से बढ़ाकर 50 कर दी गई थी। नई गाइडलाइन के अनुसार ये 50 व्यक्ति वैक्सीनेटेड होने चाहिए या फिर इनके पास कोविड 19 की नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। इसी तरह एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की बात करें तो 12वीं क्लास के विद्यार्थी अगर स्कूल में आना चाहते हैं तो उनके लिए पेरेंट्स का कंसेंट होना अनिवार्य है और उन्हीं स्टूडेंट्स व स्टाफ मेंबर को आने की परमिशन होगी जो वैक्सीनेटेड होगा। और इसी बीच में किसी भी विद्यार्थी या टीचर या फिर किसी भी स्टाफ मेंबर को कफ, कोल्ड या फीवर के सिम्टम नजर आते हैं तो उसको स्कूल में आने की परमिशन नहीं होगी। इस आदेश के अनुसार 12th standard shall be permitted with limited in person teaching not exceeding 50% on a given day. और इसी तरह 10th class limited in person teaching of students of class 10th not exceeding 50% on any given day. 10th और 12th classes को छोड़कर बाकी क्लासेस के लिए स्कूल बंद रहेंगे। वहीं अगर बात कोचिंग सेंटर्स की करें तो कोचिंग सेंटर्स भी पहले की ही तरह सिर्फ सिविल सर्विसेज, इंजीनियरिंग, नीट की कोचिंग देने वाले इंस्टीट्यूशंस को अलो किया जाएगा। ये इंस्टीट्यूशंस ओपन किए जा सकते हैं और सिविल सर्विसेज, इंजीनियरिंग और नीट के विद्यार्थियों को कोचिंग दे सकते हैं। हालांकि इनके लिए भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन करना अनिवार्य है। इसके अलावा बाकी कोचिंग सेंटर्स ऑन साइट या इन पर्सन टीचिंग के लिए बंद रहेंगे। ये कोचिंग सेंटर सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन कोचिंग दे सकते हैं। वहीं नाइट कर्फ्यू की बात करें तो सभी जिलों में नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा, शाम को 8 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक। लेकिन जिन जिलों में पॉजिटिविटी रेट 0.2% से नीचे है, उन जिलों में नाइट कर्फ्यू रात को 10 बजे शुरू होकर सुबह 6 बजे समाप्त होगा। इसी प्रकार से कहीं पर भी आने जाने पर कोई भी पाबंदी नहीं है। Jammu Kashmir के प्रवेश द्वार लखनपुर पर टेस्टिंग की आवश्यकता नहीं होगी अगर आप वैक्सीनेटेड हैं, अगर आपने वैक्सीनेशन की दोनों डोसेस ले ली हैं। इसी तरह से इंटर स्टेट सफर करने के लिए भी वैक्सीनेटेड पर्सन को किसी भी तरह की कोई भी समस्या नहीं होगी। लेकिन अन्य व्यक्ति अगर किसी अन्य राज्य में जाना चाहता है या फिर अन्य राज्य से यहां पर आना चाहता है तो उसके लिए आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट होना अनिवार्य है और ये रिपोर्ट 72 घंटों तक वैलिड होगी।